अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे प्याज कीमा, जो कि इतना टेस्टी बनता है कि इसको खाने के बाद आप इसके टेस्ट के दीवाने हो जाएंगे। बहुत पसंद आने वाला है ये आपको। तो चलिए फिर देख लेते हैं इस ज़बरदस्त जायकेदार कीमे को हम किस तरह से बनाएंगे। प्याज कीमा बनाने के लिए मैंने देखे यहाँ 500 ग्राम लिया है हाथ का कुटा हुआ कीमा, और इसमें हमने 10% फ़ैट भी लिया है। अब पोट में लेंगे हम 1/2 cup तेल, और ये मैंने कुछ Sabut Masale लिए हैं जिसमें 1 टीस्पून है ज़ीरा, 8 से 10 है kali mirch, 1 inch Daal chini ka tukada और 1 Badi elaichi है। इन मसालों को हम तेल में डाल देंगे और इनको हम थोड़ा सा क्रैकल हो जाने देंगे, जिससे कि इनकी जो खुशबू है ना वो तेल में रिलीज़ हो जाए। अब हम डालेंगे कीमा, जिसको हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। कीमे को हम हाई फ्लेम पे तेल में 3 से 4 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। और ये देखें 3 मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं कीमे ने अपना काफ़ी पानी रिलीज़ कर दिया है और इसका जो कलर है ये भी ऑफ वाइट हो गया है। तो इस टाइम पे हम इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून Lehsun adrak ka pest. अब Lehsun adrak के साथ में कीमे को हम फिर से अच्छे से भून लेंगे, जिससे कि Lehsun adrak की जो कच्ची स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। और अब इसमें हम शामिल करेंगे आधा टीस्पून से थोड़ी सी कम हल्दी, और साथ ही हम इसमें डालेंगे 2 बड़े साइज़ के Tmator, जिसको देखें इस तरह से हमने पीसेस में कट कर लिया है। अब Tmator को डालने के बाद अच्छे से हम इनको मिक्स करेंगे और ढक करके हमें इसको मीडियम फ्लेम पे पकाना है, जिससे कि ये जो Tmator है ना ये सॉफ्ट हो जाए। ये जो प्याज कीमा हम बना रहे हैं ना, तो जैसे कि हम नॉर्मल घर में कीमा बनाते हैं ना, उससे इसका जो टेस्ट है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। तो Tmator देखें सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें हम शामिल करेंगे पाउडर मसाले। तो 1 टीस्पून ली है मैंने कुटी हुई laal mirch, आप किसी भी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें 1 टेबलस्पून डालेंगे कुटा हुआ dhaniya. अब इसमें हम आधा टीस्पून डालेंगे Bhuna pisa Jeera पाउडर, 1 टीस्पून लेंगे नमक या फिर अपने जायके के मुताबिक डालेंगे। इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब मसालों के साथ में कीमे को हम 2 से 3 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे भून लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी, क्योंकि अभी हमें जो ना कीमे को गलाना है और ये हाथ का कुटा हुआ कीमा है तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। अगर आप कुकर में बना रहे हैं तो उस हिसाब से आप इसमें 2 सीटी लगा लें। अब इसको हम कवर कर देंगे और लो फ्लेम पे इसको हम पकने के लिए रख देते हैं। देखें कीमे को हमारे पकते हुए 15-16 मिनट हो गए हैं लो फ्लेम पे, और ये हाथ का कुटा हुआ कीमा था इसलिए इसमें थोड़ा सा टाइम लगा है। इस टाइम पे अब हम इसमें डालेंगे प्याज, जो कि 2 मीडियम साइज़ की हैं, जिसको हमने बारीक कट कर लिया है। इस कीमे में ना बहुत ही ज़्यादा भुनाई की जाती है और यकीन मानना टेस्ट बहुत ही लाजवाब होता है इसका। 1 इंच adrak के टुकड़े को जूलियन कट कर लिया है। 3 से 4 ली हैं Hari Mircheं, ये डाल देंगे। साथ ही हम इसमें डालेंगे आधा टीस्पून Garam Masala पाउडर। अब इन सभी को बहुत ही अच्छे से मिला देंगे।
और मिलाने के बाद दो मिनट के लिए हम प्याज और कीमे को ढक करके पका लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना। और ये देखिए प्याज ना हमारी हल्की सी सॉफ्ट हो गई हैं। आप देख सकते हैं प्याज का जो कलर है वो भी ट्रांसपेरेंट हो गया है। तो इससे ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे। अब इस टाइम पे हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ Hara dhaniya. आप अगर चाहें तो इसी टाइम पे इसमें आधे नींबू का जूस डाल दें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है नींबू डालने से भी। या फिर जिस टाइम आप कीमे को सर्व करें ना, जिस टाइम आपको खाना हो तो अपने आगे भी आप नींबू डाल के खा सकते हैं। नींबू डालने से इसका जो टेस्ट है ना वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। अब गैस को बंद कर देंगे और इस तरह से हमारा बहुत ही ज़बरदस्त जायकेदार प्याज कीमा बनकर है तैयार। आप चाहें तो इसे सिंपल रोटी के साथ में तो ये अच्छा लगता ही है, लेकिन चाहें तो आप इसे पराठों के साथ में सर्व करें या पाव के साथ में खाएं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो ट्राई कीजिएगा, इंशाअल्लाह आपके घर वाले इसको चटखारे ले लेके खाएंगे। बहुत ही अच्छा ये कीमा लगता है। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आएँ तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।